मैं लोट यह सच है कि दामदर प्रशाद पुलिस के लिए खास कवाब बनने वाला था और उसे हमेशा के लिए खामश कर दिया गया और ये भी सच है कि डॉक्टर आश्रा माथूर उस राथ दवा लेकर अस्पिताल गई थे और ये सच है इस दवा के पीने के एक मिनिट बात दामदर प्रशाद मर गया लेकिन तवाम बातों से शाबित नहीं होता कि दामदर प्रशाद की मौत की जिमेदार डॉक्टर राश्रा माथूर है प्रोसेक्योशन के लगाए हुए इस सारे इलजाम सिर्पिश बात पर है कि इस डॉक्टर माथूर ने उस मरने वाले को जो दवा दी वो जहर है और मैं कहता हूँ यह चूट है आई अबजेक्ट में लोट वाकिल सफाई भूल रहे हैं यहीं इस टेबल पर इस बोतल के शाथ जो केमिकल रिपोर्ट मौजूद है वो यह शावित करती है इसमें सिर्प जहर है उसके सिवा कुछ नहीं इस बोतल में जहर है जी हाँ इसकी केमिकल रिपोर्ट पड़ी है मैंने मालोट जो यह कहती है इसमें जहर है लेकिन जिन्दगी और मौत के इस मुकदमे का फैसला करने से पहले हम लोगों को यह नहीं पूलना चाहिए कि यह केमिकल रिपोर्ट को आस्मान से उत्री किताब नहीं है जिसे कोई गलती नह नहीं हो सकती है मैं इस केमिकल रिपोर्ट को जुटलाता हूं कि इस दवा की बोतल में एक बूंद भी जयर नहीं है इसमें सिर्फ दवा जो किसी की जान नहीं ले सकती किसी का खूंद नहीं कर सकती है कोई शबुत तो होगा मिस्टर वर्मा आपके पास इस बात को शाबिद करने के लिए कि इस बोतल में जहर नहीं है जी हाँ शबुत और गवा दोनों मैं हूं शिर्फ मैं यह दवा है यह जहर इससे बड़ा शबुत और मैं क्या दे सकता हूं थैंक्यू मिस्टर रावत